जय हिंद बच्चों, मैं आपकी विज्ञान की टीचर और आज हम भौतिक विज्ञान के अंतर्गत ऊर्जा नामक इकाई पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, हमारे दैनिक जीवन में अनेक कार्य जैसे उठना, बैठना, स्नान करना, खेलना, एक एक स्थान से दूसरे स्थान जाना आदि बहुत से कार्य होते हैं जिसमें किसी न किसी रूप में ऊर्जा का उपयोग होता है। हमें कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जैसा कि पिछली कक्षा में हम पढ़ चुके हैं कि कार्य करने की क्षमता ऊर्जा कहलाती है। बच्चों, हमारा पहला टॉपिक है यांत्रिक ऊर्जा। वस्तु की स्थिति, आकृति तथा गति के कारण अवस्था में परिवर्तन के फलस्वरूप उत्पन्न ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। जैसे खींची हुई रबड़, खींचा हुआ तीर कमान, बहता हुआ पानी, गतिमान रेलगाड़ी आदि में यांत्रिक ऊर्जा होती है। स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों ही यांत्रिक ऊर्जा के रूप हैं। अतः यांत्रिक ऊर्जा बराबर होता है स्थितिज ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा। अगला टॉपिक है स्थितिज ऊर्जा। किसी वस्तु में उसकी विशेष स्थिति के कारण कार्य करने की क्षमता को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। इसका एसआई मात्रक जूल है तथा ये कई प्रकार की होती हैं, जैसे प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा आदि। अगला टॉपिक है गतिज ऊर्जा। किसी वस्तु के गति करने के कारण कार्य करने की क्षमता को गतिज ऊर्जा कहते हैं। जैसे नदी में बहते हुए पानी द्वारा लकड़ी के बड़े बड़े टुकड़ों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की क्रिया। गतिमान पानी में कार्य करने की क्षमता होती है। यह क्षमता उसकी गति के कारण होती है। गतिज ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है। गतिज ऊर्जा को ज्ञात करने के लिए हम उसका सूत्र देखते हैं। गतिज ऊर्जा को कैपिटल के से दर्शाया जाता है। यदि वस्तु का द्रव्यमान स्मॉल एम है और वेग स्मॉल we है तो उसकी गतिज ऊर्जा होगी के बराबर एक बटे दो M V square. Next topic है ऊर्जा का रूपांतरण। इसके अंतर्गत हम देखेंगे कि ऊर्जा कैसे एक रूप से रूपांतरित होकर दूसरे रूप में परिवर्तित हो जाती है। पहला है यांत्रिक ऊर्जा का रूपांतरण। इसके उदाहरण के रूप में जल विद्युत पावर प्लांट में जल की यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। दूसरे उदाहरण के रूप में देखते हैं कि इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक ड्रिल द्वारा वस्तु में छिद्र करने से ड्रिल की यांत्रिक ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित होती है। दूसरा है ऊष्मीय ऊर्जा का रूपांतरण। भाप इंजन, डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में दहन क्रिया द्वारा ऊष्मीय ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है।
तीसरा है ध्वनि ऊर्जा का रूपांतरण। हमने देखा एक लाउड स्पीकर द्वारा विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। चौथा है प्रकाश ऊर्जा का रूपांतरण। पौधों में प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। या फिर एक और उदाहरण है सोलर सेल द्वारा प्रकाश ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। पांचवा है विद्युत ऊर्जा का रूपांतरण। जैसा कि बल्ब, ट्यूबलाइट आदि में विद्युत ऊर्जा पहले रासायनिक ऊर्जा में, फिर प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होती है। अर्थात जब हम बल्ब को ऑन करते हैं तो उसमें से विद्युत ऊर्जा पहले ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित होती है, मतलब वो गर्म होता है, फिर वह प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है, मतलब वो लाइट देता है। रासायनिक ऊर्जा का रूपांतरण, इसके उदाहरण है पटाखों को जलाने में रासायनिक ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा और ध्वनि ऊर्जा में बदल जाती है। या फिर जलती हुई मोमबत्ती में रासायनिक ऊर्जा का रूपांतरण ऊष्मीय ऊर्जा तथा प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होता है। अगला पॉइंट है ऊर्जा का ह्रास। जब एक प्रकार की ऊर्जा का किसी अन्य रूप में रूपांतरण होता है तब ऊर्जा का कुछ भाग ऐसे रूप में बदल जाता है जिसका उस समय कोई लाभ नहीं होता। उस समय पर ऊर्जा का उपयोग में न होना ही ऊर्जा का ह्रास कहलाता है। उदाहरण के लिए जैसे यांत्रिक ऊर्जा के रूपांतरण में घर्षण के कारण ऊर्जा का कुछ भाग ऊष्मीय ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा और प्रकाश ऊर्जा में बदल जाता है, जिसका उस समय कोई उपयोग नहीं होता, परंतु मशीनें गर्म होकर खराब हो जाती हैं। इसके कारण और निवारण। यांत्रिक ऊर्जा के ह्रास का कारण घर्षण होता है। मशीनों में ऊर्जा के ह्रास द्वारा होने वाली खराबी से बचाव हेतु मशीनों में नियमित रूप से ग्रीस लगाते रहना चाहिए। अगला टॉपिक है ऊर्जा के न्यायसंगत प्रयोग हेतु प्रोत्साहन। जैसा कि हम जानते हैं, जल, वायु, बायोमास तथा सौर ऊर्जा पुनः प्राप्त होने वाली ऊर्जा के स्रोत हैं। प्रकृति में इनकी आपूर्ति निरंतर होती रहती है, अतः इन्हें बार बार उपयोग में लाया जा सकता है। इनके प्रयोगों से वातावरण बहुत कम प्रदूषित होता है। वहीं दूसरी ओर पेट्रोल, डीजल, पेट्रोलियम गैस, पत्थर का कोयला, मिट्टी का तेल आदि पुनः न प्राप्त होने वाले ऊर्जा के स्रोत हैं। ये ईंधन पृथ्वी की भूमिगत संपदा हैं। इनका एक न एक दिन समाप्त होना निश्चित है। ये करोड़ों वर्षों की रासायनिक अभिक्रिया से के फलस्वरूप प्राप्त होता है। अतः इनका विवेकपूर्ण प्रयोग न होने से वे शीघ्र समाप्त हो जाएँगे, जिससे ऊर्जा संकट उत्पन्न हो जाएगी। इस संकट से बचने के लिए आवश्यकता अनुसार ऊर्जा का व्यय किया जाना चाहिए, जिससे उसके खपत कम हो सके।
जैसे विद्युत ऊर्जा का उपयोग आवश्यकता अनुसार ही करना चाहिए। व्यर्थ में विद्युत ऊर्जा को बर्बाद नहीं करना चाहिए। कम दूरी के लिए पेट्रोल डीजल चलित वाहनों का उपयोग नहीं करना चाहिए। तथा सूर्य ऊर्जा का अनवरत स्रोत है, अतः ऐसी युक्ति को विकसित करना चाहिए जिनसे सौर ऊर्जा को अधिक से अधिक उपयोग में लाया जा सके। तो बच्चों, आज हमने ऊर्जा नामक इस इकाई को पढ़ा। धन्यवाद।